पूरी दिल्ली में लोग अर्विंद केजरिवाल जी के स्तीफे से दुखी हैं लेकिन साथ ही दिल्ली के लोग इस बात का प्रण ले रही हैं कि आने वाले चुनाव में वो अर्विंद केजरिवाल जी को फिर से मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं क्योंकि उन्हें पता है अगर अर्वन केजरिवाल जैसा इमानदार मुख्यमंत्री नहीं होगा तो दिल्ली में बिज्री फ्री नहीं मिलेगी अगर अर्वन केजरिवाल जैसा मुख्यमंत्री नहीं होगा तो महला क्लिनिक बंद हो जाएंगी अगर अर्वन केजरिवाल जैस दिल्ली के लोकप्रिय मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी के खिलाफ पिछले दो साल से भारती जनतापाटी की केंदर सरकार ने लगातार शड्यंतर रची उन पर घष्टाचार के आरोप लगाए गए फरजी आरोप लगाए गए केंदर सरकार ने एक के बाद एक करके अपनी सारी एजनसी को उनके पीछे छोड़ा उनको एक जोटे मुकदमे में छे महीने तक जेल में रखा सुप्रीम कोट ने ना सिर्फ अर्विंद केजरिवाल जी को बरी किया बलकि बहुत तीखी टिपणी करी केंद्र सरकार की एजनसीज पर केंद्र सरकार की एजनसीज पिंजने में बंद एक तोते की तरह हैं और अर्विन केजरिवाल जी की गिरफतारी गलती एक दुर्भावना के तहट की गई थी अगर कोई भी और नेता होता कोई भी और मुख्यमंत्री होता तो वो तुरंट जाके मुख्यमंत्री की कुरसी पर बैठ गया लेकिन अर्विन केजरिवाल जी ने जो फैसला लिया, शायद ही इस देश के इतिहास में, मैं कहूंगी इस दुनिया के रोकतांतरी के इतिहास में किसी नेता ने लिया होगा, उन्हों ने कहा कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोड का फैसला काफी नहीं है, मुझे दिल्ली की जनता का फैसला चाहिए, मैं दिल्ली की जनता की अदालत में जाऊँगा, और अगर दिल्ली की जनता कहेगी कि अर्विन केजरिवाल इमानदार है, तो मैं तभी मुख्यमंतरी की कुरसी पे बैठूँगा, और आज इसी तहत, अर्विन केजरिवाल जी ने अपना ले रही है कि आने वाले चुनाम में वो अर्वेंद केजरिवाल जी को फिर से मुख्यमंत्री बनाना चाहते है क्योंकि उन्हें पता है अगर अर्वेंद केजरिवाल जैसा इमानदार मुख्यमंत्री नहीं होगा तो दिल्ली में बिज्री फ्री नहीं मिलेगी अगर अर्वे पार्टी के सारे विधायक दिल्ली के दो करोड लोग इस मुहीम में जुट गए हैं कि आने वाले चुनाम में अरविंद केजरीवाल जी को मुख्यमंतरी बनाना है लेकिन तब तक जब तक चुनाम नहीं होता अरविंद केजरीवाल जी ने भरोसा करकर मुझपर ये जिम्मे है तब तक मेरे दोकाम रहेंगे एक यह मुहीन चलाना कि कैसे अरविन केजरिवालrió जी और धियुक्र और जब तक चुक्षिणार नहीं होते अरतिय बारतbay शड्यय रज ले के लोगों की बिजली फ्री बिजली अच्छे स्कूल महला क्लिनिएंग आज बंद ना कर दे ये मेरी जिम्मेदारी नहीं और उसी के लिए आज हमने अजी साहब को पत्र दिया है सरकार बनाने की दावेदारी का पत्र दिया है और हम उम्मीद करते हैं कि जल्दी आगी का पत्र होगा